Hello friends, welcome to Impetus classes. ARITHMETIC 300 questions की ऑनगोइंग सीरीज़ की इस नई वीडियो में आपका स्वागत है। अब तक प्रीवियस 120 प्लस क्वेश्चंस हो चुके हैं, तो आज हम नेक्स्ट 5 बेहतरीन क्वेश्चंस करेंगे जो कि आपको SBI PO prelims examinations और RRB PO pre होने वाले एग्जाम्स में आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। तो चलिए अपने सेशन को हम शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन लेते हैं। तो क्वेश्चन पढ़ते हैं, Anu normally takes 4 hours more than the time taken by Sachin to walk D kilometre. ठीक है, डी किलोमीटर एक कोई डिस्टेंस है, उसको जब अनु कवर करती है तो 4 घंटे ज़्यादा लेती है सचिन से। अच्छा देखिए, एक कंडीशन यहाँ बन जाएगी, समझिए क्या है। अच्छा और पढ़ लेते हैं, समझते हैं। If Anu doubles her speed, अगर अनु अपनी स्पीड को डबल कर दे, then she can make it in it in, मतलब वही दो जो डी किलोमीटर की जो डिस्टेंस है, अब उसे क्या कर रही है, 2 hours less than that of Sachin. ठीक है, अगर अनु जो कि अभी नॉर्मल स्पीड से जा रही है, सचिन भी अपनी स्पीड से जा रहा होगा, दोनों अपनी स्पीड से जा रहे हैं, तो एक डी किलोमीटर की डिस्टेंस कवर करने में दोनों में जो अनु है उसको 4 घंटे ज़्यादा लग जाते हैं सचिन के मुकाबले। लेकिन अगर अनु अपनी स्पीड को डबल कर देती है तो उसको 2 घंटे कम लग जाते हैं सचिन के केस से। तो आपको बताना है कि सचिन को कितना टाइम लगेगा डी किलोमीटर को वॉक करने में। तो देखिए डिस्टेंस दोनों ही केस में बराबर है, डिस्टेंस हमारे बराबर है। जब डिस्टेंस बराबर होगी तो हम क्या करेंगे, डिस्टेंस को ही कंपेयर कर लेंगे। तो हम मान लेते हैं अनु की स्पीड है, अनु की जो स्पीड है वो मान लेते हैं ए किलोमीटर पर आवर है, ठीक है, ए कर लेते हैं। और इस तरह सचिन की जो स्पीड है उसको मान लेते हैं कि एस किलोमीटर पर आवर है। अब देखिए क्या लिखा है, Anu normally takes 4 hour more than the time take by Sachin to walk D kilometre. देखिए डिस्टेंस दोनों बराबर है, डिस्टेंस या अनु के केस में हो या सचिन के केस में बराबर है। तो अगर सचिन को लगता है S into T, S into T क्यों लगता है, एस जो सचिन की स्पीड है और टी जो कि टाइम है। तो अनु क्या लगता है, अनु जब जाती है तो अनु को अपनी स्पीड से जाने पर 4 घंटे ज़्यादा लगते हैं किससे, सचिन से, तो टी प्लस 4 हो जाएगा। ठीक है, फिर ये हो गई हमारे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। अब दूसरी क्वेश्चन देख लीजिए, अगर अनु जो है वो अपनी स्पीड को डबल कर दे, डबल कर देती अगर स्पीड है, तो अभी ए है तो वो टू ए करती है, तो उस केस में क्या करती है, she can make it in 2 hours less than that of Sachin. अब उससे सचिन से 2 घंटे कम लग जाते हैं, तो जो भी टाइम सचिन का टी था उससे 2 घंटे कम लगते हैं, मतलब टी माइनस टू। सचिन को तो अभी भी उतना ही टाइम लग रहा होगा। अब देखिए डिस्टेंस इक्वल होने के बाद पता चला हमको ये हमारी कंडीशन भी इक्वल है, भाई एस इंटू टी यहाँ भी दिया गया, एस इंटू टी की वैल्यू यहाँ है। तो हम क्या करेंगे, फर्स्ट और सेकंड इक्वेशंस को इक्वेट कर देंगे, बराबर बराबर कर देंगे। तो ये हो जाएगा A T plus four which is equal to two A T minus two. ये हो जाएगा आपका A T plus four A which is equal to two A T minus four A. तो इस तरह आप करेंगे जब सॉल्व इसको, तो एटी को जो इधर लेके जाएंगे तो इस साइड में आएगा आपका एटी सिर्फ, और इधर हो जाएगा एट ए। इस तरह आप ए से ए को कैंसिल कर लीजिए और टी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एट आवर्स। टी की वैल्यू आ जाएगी एट आवर्स। तो eight hour is the right answer. तो ये एकदम SBI PO pre level का एक क्वेश्चन है, क्योंकि प्री एग्जाम्स में ज़्यादातर क्वेश्चन इस तरह के आते हैं जहां आपको थोड़ी बहुत कंडीशंस को बनाना पड़े और क्वेश्चन समझने में थोड़ा सा टाइम लगे। तो I hope ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। जब भी किसी भी तरह इस तरह के क्वेश्चंस मिले जो कि नॉर्मली आप करते हैं उन क्वेश्चन से थोड़ा अलग हो, तो आप कुछ नहीं करना, जैसे जैसे कंडीशन दी गई है उसको वैसे वैसे सॉल्व करते चले जाइए, आपका आंसर आ जाएगा। और ख़ासतौर पे स्पीड टाइम डिस्टेंस में ये जरूर देख लीजिएगा कौन सी चीज़ है जिसे हम इक्वेट कर सकते हैं। अगर डिस्टेंस बराबर होगी तो स्पीड को इक्वल करा जा सकता है, टाइम को इक्वल कर सकते हैं। ये डिस्टेंस बराबर है तो डिस्टेंस बराबर स्पीड इंटू टाइम होता है, तो स्पीड इंटू टाइम को हम इक्वल कर देंगे दोनों तरफ से। अगर स्पीड बराबर है तो डिस्टेंस और टाइम के बीच का रेशियो बराबर कर सकते हैं। तो इस तरह क्वेश्चन को किया जाता है। और अगर कोई प्रॉब्लम भी है तो इस क्वेश्चन के बाद फिर से देख लीजिएगा। इसके अलावा आप मेरे प्रीवियस जितने वीडियोस उसमें बहुत ही अच्छे क्वेश्चंस हैं प्री लेवल के हिसाब से, आप उनको जरूर एक बार देख लीजिएगा। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है a sum of money invested at C I. ठीक है, सम एक मनी है उसे सी आई में इन्वेस्ट किया, तो मान लेते हैं वो एक्स रहा होगा। ठीक है, हमें क्या करना, वो आठ सौ रुपये हो जाता है तीन साल में। तीन साल में कितना हो जाता है भाई वो आठ सौ रुपये, और फिर आठ सौ चालीस हो जाता है चार साल में, तो आठ सौ से आठ सौ चालीस हो गया चार साल में, इन फोर इयर्स। ठीक है, तो कितने का डिफरेंस आया, चालीस रुपये का डिफरेंस आया। ठीक है, और ये चार साल यहाँ से है, देखिए स्टार्टिंग से है, यानी कि आठ सौ के बाद अगले चार साल नहीं है, ऐसे तीन साल में आठ सौ हुआ, चार साल में आठ सौ चालीस हो गया, तो ये कितना बढ़ गया, चालीस रुपये बढ़ गया। मैं कितना बढ़ा, फोर्टी रुपीज़ बढ़ा। तो फोर्टी रुपीज़ बढ़ा कहाँ से बढ़ा, एट हंड्रेड से। तो फोर्टी बढ़ा कहाँ से बढ़ा, एट हंड्रेड से, तो यही हमारा हो जाएगा रेट ऑफ इंटरेस्ट। ये भाई चालीस रुपये इंटरेस्ट लगा होगा, चालीस रुपये इंटरेस्ट लगा होगा, कहाँ पे लगा होगा, आठ सौ में, तो इसको सॉल्व कर लीजिए तो आपका आंसर आ जाएगा फाइव परसेंट। तो five percent is the right answer. तो ये था क्वेश्चन सी आई का। कॉन्सेप्ट इसमें यही है कि देखिए तीन साल पे आठ सौ हो गया, फिर चार साल में आठ सौ चालीस हो गया, तो भाई जो हमारा जो प्रिंसिपल है वो तो कांस्टेंट रहा, प्रिंसिपल तो बदल नहीं रहा होगा, प्रिंसिपल तो वही है। तो ये चालीस रुपये कहाँ से बढ़ गया, तीन साल से चार साल जाने में चालीस रुपये की बढ़ोतरी कहाँ से हुई, ये हुई हमारी इंटरेस्ट से। तो इंटरेस्ट कितना बढ़ा हमारा, चालीस रुपये, वो हमने ये लिख दिया। फिर उसके बाद ये कहाँ से आया प्रिंसिपल, इसका जो बेस वैल्यू क्या रही होगी वो एट हंड्रेड रही होगी, भाई आठ सौ से चालीस रुपये बढ़ गया, तो चालीस बटे आठ सौ इंटू सौ, फाइव परसेंट आपका आंसर आ गया। तो चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये भी बेहतरीन क्वेश्चन है। The profit percentage of P and Q is same on selling the articles at rupees eighteen hundred each. मतलब दोनों, चाहे पी हो चाहे क्यू हो, दोनों के केस में जो एस पी है वो अठारह सौ ही है। बट अब क्वेश्चन चालू था, बट क्या हो गया भाई, A calculates his profit A calculates his profit on the selling price, A ने एसपी पे प्रॉफिट कैलकुलेट कर लिया, while Q calculates it correctly, सही सही करेक्टली कैलकुलेट किया on the cost price. CP पे जो कितनी थी 20% थी। अब जरा समझिए 20% समझते हैं, पी और क्यू दोनों केस में लेते हैं। 20% की वैल्यू एक बटे पाँच, पहले क्यू पे देखिए क्योंकि क्यू ने एकदम सही लिखा है ना, Q calculates it's correctly on the cost price, और वैसे भी जो हमारी प्रॉफिट परसेंटेज होता है वो सीपी पर ही कैलकुलेट किया जाता है, ना कि एसपी पे। तो पहले क्यू केस समझते हैं। अब देखिए जरा क्यू के केस में तो ये सीपी रही होगी, क्यू केस में सीपी, एसपी और प्रॉफिट देख लेते हैं। भाई पाँच सीपी रही होगी, एक रुपये का प्रॉफिट आ रहा है, एक बटे पाँच है, तो एसपी कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा, ठीक है। अब पी के केस में क्या है, एक बटे पाँच तो अभी भी है, पर उसने क्या करा है, पी ने जो प्रॉफिट है उसे अपनी सेलिंग प्राइस पर कैलकुलेट कर लिया, मतलब पाँच क्या है, सेलिंग प्राइस है, तो सेलिंग प्राइस कितना है, पाँच है। एक रुपये का प्रॉफिट हो रहा है, अगर प्रॉफिट एक रुपये का हो रहा है यहाँ पे भी, तो उसकी सीपी कितनी होगी भाई, एसपी माइनस प्रॉफिट होगा सीपी कितना हो जाएगा, फोर, ठीक है। हमारे पास हमको ये पता है, पूरे क्वेश्चन दिया गया था कि जो profit percentage of P and Q same है, उसके अलावा जो आर्टिकल वो कितना है, अठारह सौ का बिक रहा है, दोनों आर्टिकल कितने बिक रहे हैं, एटीन हंड्रेड के, मतलब एसपी जो हमारी दोनों केस में कितनी है, एटीन हंड्रेड है। हमारी एसपी यहाँ अलग अलग आ रही है, एक में सिक्स आ रही है, एक में फाइव आ रही है, तो इसको इक्वल कर लेते हैं। कैसे करेंगे इक्वल, यहाँ मल्टीप्लाई करा दीजिए आप फाइव का और यहाँ करा दीजिए सिक्स का। अब ये यहाँ सिक्स जो फाइव का मल्टीप्लाई होगा वो पूरे में होगा, यहाँ से यहाँ तक सब में होगा, इस तरह इसमें भी होगा। तो अब ये हो जाएगा twenty five C P, thirty S P, five rupees profit, twenty four C P, thirty S P और सिक्स रुपीज़ प्रॉफिट। तो आपको बताना है कि क्या डिफरेंस होगा उनके प्रॉफिट्स में, कितना डिफरेंस आ रहा है, पाँच रुपये यहाँ आ रहा है, छः यहाँ, एक रुपये डिफरेंस आ रहा है, पर ये तो हमारा एक रुपये आ रहा है ना। क्वेश्चन में कैसे निकालेंगे, क्वेश्चन में दिया गया है जो सी एस पी है वो कितनी है, एट अठारह सौ है, हमारी एस पी कितनी है तीस, तीस बराबर अठारह सौ, तो एक की वैल्यू साठ रुपये और एक रुपये डिफरेंस भी है, तो साठ रुपये is the right answer, क्योंकि हमारे अकॉर्डिंग एक डिफरेंस है और यही एक की वैल्यू कितनी है साठ है, हमने निकाल लिया अभी क्वेश्चन से, तो sixty is the right answer. अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The percentage profit when an article is sold for rupees four hundred is twice then when the same article is sold for rupees two fifty, the cost price of the article आपको बताना है। तो क्वेश्चन को देखा फिर समझ लेते हैं क्या लिखा है। जो परसेंटेज प्रॉफिट है जब एक आर्टिकल को हम चार सौ में बेचते हैं तो दुगना होता है, कब किससे दुगना होता है, जब उसी आर्टिकल को हम ढाई सौ में बेचें। तो प्रॉफिट परसेंटेज निकालते कैसे, वो होता है प्रॉफिट परसेंटेज का फॉर्मूला क्या होता है भाई, होता है profit upon C P into hundred. बस आप लगा दीजिए आंसर आपका आ जाएगा। देखिए अब प्रॉफिट कैसे निकालेंगे, हमको ये पता कि चार सौ में बेचा तो या चार सौ हो जाएगी एस पी माइनस सी पी, हमको सी पी पता नहीं है, चार सौ माइनस सी पी, ये क्या हो गया, ये प्रॉफिट हो गया, ठीक है, अपॉन सी पी इंटू हंड्रेड। तो ये जो परसेंटेज है ये डबल है, कितना है, डबल है, किसका डबल है, जब उसको ढाई सौ में बेचते हैं तो two fifty minus C P upon C P into hundred, ठीक। ये चीज़ समझ में आ गई भाई कैसे आया। देखिए फोर हंड्रेड माइनस सी पी क्या है, ये एस पी है और ये C P, S P minus C P क्या होता है, प्रॉफिट होता है। सिमिलरली यहाँ पे भी एस पी माइनस सी पी क्या होता है, प्रॉफिट होता है। बस सॉल्व कर लीजिए इसको, C P C P cancel, hundred से हंड्रेड कैंसिल, तो ये आपका हो गया four hundred minus C P which is equal to five hundred minus two C P, तो ये सी पी की वैल्यू कितनी हो गई, हंड्रेड। तो कॉस्ट प्राइस कितनी रहा होगा, कॉस्ट प्राइस रहा होगा हंड्रेड रुपीज़। तो hundred is the right answer. तो I hope ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, क्या लिखा है, it takes five times as long as to row a distance against the stream as to row the same distance in favour of the stream. देखो डिस्टेंस दोनों की एक ही, मतलब डिस्टेंस दोनों के इसमें सेम है। जब डिस्टेंस सेम होता है तो स्पीड जो होती है वो टाइम का रिवर्स रेशियो देती है। टाइम का हमको पता है कि एक डाउन क्या लगा भाई, एक अप, एक अप स्ट्रीम दिया गया है, एक डाउन स्ट्रीम दिया गया है, ठीक है। तो अप स्ट्रीम में लिखा है पाँच गुना समय लगता है डाउन स्ट्रीम के मुकाबले, तो फाइव रेशियो वन, ठीक है। तो स्पीड क्या हो जाएगी, वन रेशियो फाइव हो जाएगा, ओके, ये हो जाएगा वन रेशियो फाइव। मतलब ये x plus y, down stream speed कितनी होती है, एक्स प्लस वाई, और अप, अप स्ट्रीम स्पीड कितनी होती है, एक्स माइनस वाई। अब लिखा है find the ratio of the speed of boat in still water to that of stream, मतलब आपको एक्स रेशियो वाई निकालना है। एक्स क्या है, speed of boat in still water है, और वाई क्या है, स्पीड ऑफ स्ट्रीम। तो जरा इसको याद रखिएगा, ठीक है। तो एक्स है बोट की स्पीड स्टिल वाटर में और वाई है स्पीड ऑफ स्ट्रीम, धारा की गति, ठीक है। तो आपको उनका रेशियो निकालना, बस हो गया। एक्स माइनस वाई की वैल्यू वन दे रखी है और एक्स प्लस वाई की वैल्यू फाइव दे रखी है, इसको आप सॉल्व कर लीजिए तो आपका एक्स की वैल्यू थ्री आ जाएगी और वाई की वैल्यू टू आ जाएगी। तो बस आपका आ गया एक्स रेशियो वाई क्या हो जाएगा, थ्री रेशियो टू। तो I hope ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। इस क्वेश्चन में सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट वो यही था कि जब डिस्टेंस कांस्टेंट होती है तो स्पीड का रेशियो टाइम के रिवर्स होता है। तो बस आज के लिए इतना ही। ये बेहतरीन पांच क्वेश्चन I hope आपको अच्छे लगे होंगे। अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने फ्रेंड्स में ग्रुप्स में ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिए और पॉजिटिव होकर SBI PO, RRB PO की तैयारी कीजिए। SBI PO का तो नहीं पता, बट RRB PO का एग्जाम अगस्त में है, इसकी तो एक नया आईबीपीएस कैलेंडर भी आ चुका है। तो चलिए फिर आज के लिए इतना ही। Thank you and have a nice day.